दोस्तों, आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं हाल ही में आई series highway love season 2 को, जिसकी डिमांड आप लोगों ने की थी। अगर आपको इसका सीजन 1 देखना है तो आप आई बटन पर क्लिक करके देख लीजिए। अब आप वीडियो को भी लाइक कर दीजिए। हम चलिए कहानी शुरू करते हैं। तो एपिसोड 1 की शुरुआत में कार्तिक इनाया के साथ स्पेन की गलियों में घूम रहा होता है, लेकिन तभी इनाया बताती है कि मुझे एक लड़का पसंद है और कार्तिक की आंख खुल जाती है, यानी वो ऑफिस में बैठा सपना देख रहा था। अब यहाँ कार्तिक की जो कलीग थी निधि, वो कार्तिक का मजाक बनाने लगती है कि कोई अपनी गर्लफ्रेंड के लिए इतना ज्यादा पॉजिटिव कैसे हो सकता है। यह इनकी बातों से हमें पता चलता है कि कार्तिक आजकल अपने काम में बिजी रहता है, इसलिए निधि उसे थोड़ी देर घूमकर आने के लिए कहती है। इसके बाद कार्तिक मुंह धोने वॉशरूम में आता है और यहाँ इनाया का कॉल आ जाता है। इनाया बताती है कि आज वो हैलोवीन के इवेंट में जा रही है। साथ ही इनाया बताती है कि मैंने स्पेन आने के लिए अप्लाई कर दिया है और मैं तुमसे जल्द ही वहाँ आकर मिलूंगी। अब इससे कार्तिक खुश होता है और उससे नोटी टॉक करने लगता है और इनाया भी उसमें उसका साथ देती है। अब ये दोनों थोड़ा आगे बढ़ते उससे पहले निधि वॉशरूम में आ जाती है, क्योंकि कार्तिक को काफी ज्यादा टाइम लग गया था और यहाँ इनका पूरा मूड ही किरकिरा हो जाता है। इसके बाद हम देखते हैं कि कार्तिक और इनाया अपना लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप काफी अच्छे से मेंटेन कर रहे हैं और इन दोनों की रोज ही बातें होती हैं। वहीं कार्तिक की हालत को देखकर समझ आ रहा था कि उसके ऊपर काम का काफी ज्यादा प्रेशर है, पर वो ये बात इनाया से शेयर नहीं कर पाता और ऐसे ही दिन बीतते रहते हैं। अब एक दिन इनाया कार्तिक के पास कॉल करके बताती है कि उसका वीजा लग गया है और वो जल्द ही स्पेन आ रही है, जिससे कार्तिक खुश होकर सबको वीडियो कॉल पर ऐड कर लेता है। और यहाँ इनाया का भाई वरुण इमोशनल होने लगता है कि अब तो इतनी जल्दी चली जाएगी। तभी एकदम से वरुण की कार का एक्सीडेंट हो जाता है और कॉल यहीं पर कट होता है। अब हमें 5 हफ्ते बाद का सीन दिखाते हैं, जहां इनाया के साथ कार्तिक के दोस्त साहिल और मीरा वरुण को लेकर आते हैं, जिसके हाथ और पैर में फ्रैक्चर था और अब वरुण को सही होने में कम से कम 1 महीना लगेगा, इसलिए इनाया का कार्तिक के पास जाने में अभी थोड़ा समय है। और यहाँ इनाया ने अपना सारा सामान तो पैक करके ही रखा है। खैर अब ये लोग बातें कर ही रहे होते हैं कि तभी घर की बेल बजती है और ये लोग देखते हैं कि कार्तिक इंडिया आ गया है, जिसको देखकर सब खुश हो जाते हैं। अब कार्तिक वरुण से मिलता है और फिर ये दोनों अकेले टाइम स्पेंड करने के लिए बाहर आ जाते हैं, पर वरुण तो उन्हें बार बार कॉल करके डिस्टर्ब किए जा रहा था, जिसके कारण ये दोनों ठीक से बात भी नहीं कर पाते। फिर रात को कार्तिक इनाया के घर पर ही रुकने का प्लान करता है ताकि ये दोनों अच्छा टाइम स्पेंड कर सकें, पर यहाँ वरुण के काम से ही इनाया को फुर्सत नहीं मिलती और कार्तिक को बहुत गुस्सा आता है। अब अगले दिन कार्तिक और इनाया जल्दी से तैयार होकर एक इवेंट के लिए निकल जाते हैं और वरुण का ख्याल रखने के लिए साहिल और मीरा को कह देते हैं। फिर जब ये दोनों इवेंट पर थे तब कार्तिक पर निधि का कॉल आता है और वो बताती है कि मैं भी इंडिया आ रही हूँ, आप कुछ अपना ही करेंगे, जिससे कार्तिक खुश हो जाता है। वहीं आज इवेंट में इनाया अपनी लिखी पोएम सबको सुनाती है, जो लोगों को पसंद भी आती है। अब पोएम के बाद एक ऋषि नाम का लड़का इनाया की पोएम की काफी तारीफ करता है और उस पर लाइन भी मारता है। तब कार्तिक ये देखकर वहाँ जाता है और पता चलता है कि ये तो कार्तिक के स्कूल का लड़का है। यहाँ वो कार्तिक की टांग खींचने लगता है, जो कि कार्तिक को पसंद नहीं आ रहा था। खैर अब यहाँ ऋषि का नाम अनाउंस होता है और इनाया को पता चलता है कि ये तो हाल ही में वायरल सॉन्ग बनाने वाला ऋषि है, जिसकी इस समय काफी फैन फॉलोइंग है। फिर ऋषि स्टेज पर जाकर आज इनाया की लिखी हुई पोयम की तारीफ करता है और कहता है कि आज हम इसी से अपना एक गाना बनाएंगे। फिर वो इनाया की ही पोयम से कमाल का गाना ऑडियंस को सुनाता है, जो सबको खूब पसंद भी आता है। अब पूरा इवेंट खत्म होने के बाद ऋषि दोबारा से इनाया से मिलता है और कहता है कि भले तुम कार्तिक की गर्लफ्रेंड हो, पर तुम्हारे लिए एक अच्छा ऑफर है मेरे पास। और वो इनाया को अपनी टीम में शामिल होने के लिए कहता है ताकि इनाया के लिरिक्स और ऋषि का म्यूजिक दोनों साथ में मिलकर हिट की लाइन लगा दे, जिस पर इनाया सोचने के लिए टाइम मांगती है। पर कार्तिक इनाया से कहता है ये लड़का स्कूल टाइम से बेकार था, इसलिए तुम इससे दूर रहो तो अच्छा होगा। जिस पर इनाया कहती है कि जब तक हम स्पेन नहीं जा रहे तब तक काम कर लेती हूँ, मुझे भी अच्छा लगेगा। तब कार्तिक बताता है कि अब मैं वापस स्पेन नहीं जा रहा, मैंने अपनी जॉब छोड़ दी है, जो सुनकर इनाया का तो दिमाग खराब हो जाता है। यहीं पर एपिसोड वन खत्म होता है। एपिसोड टू की शुरुआत में इनाया कार्तिक को खूब सुनाती है, क्योंकि इनाया ने तो स्पेन आने के लिए अपना करियर ही छोड़ दिया था। उसने सोचा था कि स्पेन जाकर नए सिरे से शुरुआत करेगी, पर कार्तिक ने उसका करियर ही खराब करवा दिया और उसे इवेंट के लिए जितने भी ऑफर मिले थे वो सब उसने स्पेन जाने के लिए छोड़ दिए थे। जिस पर कार्तिक कहता है कि मेरा काम में जरा भी मन नहीं लग रहा था, वहाँ दम घुटता था मेरा, और मैं अब निधि के साथ अपना बिजनेस शुरू करने वाला हूँ। तब इनाया गुस्से में वहाँ से चली जाती है। अब एक हफ्ते बाद का सीन दिखाते हैं जहाँ इनाया ने एक इवेंट कराने का काम ले लिया था। वहीं कार्तिक उसकी हेल्प कर रहा था, पर इनाया तो उससे अभी भी नाराज है। यहाँ कार्तिक इनाया को निधि से मिलवाता है, पर इनाया का बात करने का जरा भी मूड नहीं था। तब इनाया बियर पीने जाती है और निधि भी वहाँ कुछ ड्रिंक करने लगती है। इसी दौरान बातों बातों में निधि कहती है कि वैसे तू कार्तिक से नाराज तो है, पर तूने कितनी बार उससे पूछा कि तू कार्तिक स्पेन में खुश तो है ना? जिस पर इनाया को एहसास होता है कि उसने कार्तिक से कभी इस बारे में बात ही नहीं करी और वो जाकर कार्तिक से अपनी गलती की माफी मांगती है और दोनों के बीच सब कुछ ठीक हो जाता है। अब यहाँ इवेंट खत्म होने के बाद ये दोनों डिसाइड करते हैं कि हमें मूव इन में रहना चाहिए और कुछ ही दिनों में ये फ्लैट देखकर उसमें शिफ्ट हो जाते हैं और दोनों की लाइफ काफी अच्छी चल रही थी। फिर एक दिन कार्तिक सो रहा होता है, तभी उसे ख्वाब आता है कि निधि और वो किस कर रहे हैं, जिससे कार्तिक डर के मारे जाग जाता है। यानी कार्तिक और निधि के बीच स्पेन में कुछ तो हुआ था। अब अगले दिन कार्तिक निधि के साथ अपने नए बिजनेस के लिए चला जाता है और इनाया ऋषि से मिलने चली जाती है नए गाने के लिए। हालांकि हम देख पाते हैं कि निधि इनाया और कार्तिक को साथ में देखकर थोड़ा बहुत जेलस महसूस कर रही थी। खैर अब इनाया ऋषि के फ्लैट पर आकर उसकी टीम से मिलती है और ये लोग इनाया के लिरिक्स पर म्यूजिक बनाने लगते हैं। इधर निधि और कार्तिक जब काम कर रहे होते हैं तो निधि कार्तिक का काफी ज्यादा ख्याल रखती है, जिससे साफ पता चल रहा था कि निधि अभी भी कार्तिक के करीब आना चाहती है। यहाँ इनाया इन लोगों के साथ काफी अच्छे से म्यूजिक बनाती है और फिर ऋषि की टीम को इनवाइट करती है अपने घर हाउस वार्मिंग पार्टी के लिए। इसके बाद रात को हाउस वार्मिंग पार्टी होती है जिसमें सब लोग आए हुए थे और यहाँ वरुण की मुलाकात एक प्रणय नाम के लड़के से होती है जो ऋषि के ग्रुप का ही हिस्सा था। इनकी बातों से हमें पता चलता है कि वरुण और प्रणय एक टाइम पर डेट कर चुके हैं, पर वरुण को उसके बारे में कुछ याद नहीं।
वहीं ऋषि से आकर साहिल मिलता है कि भाई तू कैसा है, बहुत दिनों बाद मिला, पर ऋषि तो उसे पहचानने से ही मना कर देता है। तब साहिल कार्तिक से कहता है कि ये ऋषि मुझे पहचान क्यों नहीं रहा, जिस पर कार्तिक कहता है कि वैसे भी ये बिगड़ैल लड़का है जो सबको परेशान करता था, इससे बात करके क्या ही फायदा। जिस पर साहिल कहता है कि परेशान तो वो हमें करता था, लेकिन तुझे तो इसने कभी कुछ कहा ही नहीं। तब कार्तिक को रियलाइज होता है कि हाँ साहिल सही कह रहा है। अब इसके बाद कार्तिक आकर ऋषि से मिलता है और पूछता है कि यार मुझे ध्यान आया कि तू स्कूल में सबको परेशान करता था, लेकिन तूने मुझे कभी कुछ कहा नहीं, ऐसा क्यों? ऋषि कहता है कि स्कूल टाइम में पूरी क्लास ने एक बार मेरा मजाक बनाया था, तब तू पहला लड़का था जो हंस नहीं रहा था इसलिए। और वो साहिल के बारे में भी बताता है, जो सुनकर साहिल खुश हो जाता है कि चलो मैं तुझे याद तो हूँ। अब इसके थोड़ी देर बाद कार्तिक जैसे ही अपने रूम में आता है तो वहाँ साहिल आराम कर रहा था। तब कार्तिक उसे बताता है कि सात तारीख को हमारी सिक्स मंथ एनिवर्सरी है, इसलिए मैं उसे सरप्राइज दूंगा। इसके बाद ऋषि बाहर अनाउंस करता है कि इसी आठ तारीख को मेरा बर्थडे है, इसलिए मैं आप सबको मेरे बंगले पर इनवाइट कर रहा हूँ, जहाँ पर हम साथ में एंजॉय करेंगे। तब कार्तिक मना करता है, लेकिन इनाया उसकी बात काट देती है, जो साहिल को भी अच्छा नहीं लगता। यहीं पर एपिसोड टू खत्म होता है। एपिसोड थ्री की शुरुआत में सब लोग ऋषि की बर्थडे पार्टी के लिए निकलते हैं, जिस दौरान साहिल और मीरा की लड़ाई हो जाती है और पूरा रास्ता दोनों की लड़ाई शांत करवाने में ही बीत जाता है। पर आगे जाकर पता चलता है कि ये लोग तो रास्ता ही भटक गए हैं और अब किसी के फोन में सिग्नल भी नहीं है। तब ये लोग आगे जाने का फैसला करते हैं और ऋषि को वहाँ देखकर इनकी जान में जान आती है कि चलो हम कहीं खोए तो नहीं। आप सब लोग अपने अपने रूम में सोने चले जाते हैं क्योंकि ऋषि का बर्थडे कल है। फिर सुबह उठते ही कार्तिक सोचता है कि आज इनाया एनिवर्सरी की बात करेगी, पर इनाया को तो कुछ भी याद नहीं था, जिससे कार्तिक सैड हो जाता है। फिर जब वो बाहर साहिल के साथ होता है तब यहाँ साहिल फिर से मीरा से लड़ने में लगा था। खैर अब आज का दिन ऐसे ही बीतता है और रात को सब लोग महफिल जमाते हैं। तब निधि से वरुण पूछता है कि तू स्पेन से क्यों आ गई, जिस पर निधि कार्तिक को ताना मारने लगती है कि कुछ लोगों को ऐशो आराम और खूब सारा पैसा रास नहीं आता, इसलिए स्पेन छोड़ना पड़ा हमें। खैर अब इसके बाद ये लोग काफी सारे गेम्स खेलते हैं और फिर तभी ऋषि इनाया से कहता है कि अब तुम यहाँ से चली जाओ, जो बात कार्तिक को अच्छी नहीं लगती, इसलिए वो भी चला जाता है और इनाया के पास आता है। तब कार्तिक देखता है कि इनाया ने तो एनिवर्सरी के लिए सरप्राइज प्लान किया है, इसलिए तो ऋषि ने उसे भेज दिया था। इसके बाद ये दोनों यहाँ काफी अच्छा टाइम स्पेंड करते हैं और तभी यहाँ साहिल और मीरा आकर बताते हैं कि हम दोनों जल्दी शादी करने वाले हैं, जो सुनकर ये दोनों हैरान थे। साहिल कहता है कि आज हम लड़ाई करके यही देख रहे थे कि शादी के बाद हम साथ में रह पाएंगे या नहीं, जिसके बाद ये लोग खुशी खुशी नीचे जाने लगते हैं। वहीं हम निधि को देखते हैं जो ऋषि के साथ ट्रुथ एंड डेयर खेल रही थी और ट्रुथ आने पर ऋषि उससे पूछता है कि सबसे ज्यादा प्यारी चीज क्या है तुझे। तब निधि नशे की हालत में बताने लगती है कि एक लड़का था स्पेन में जो अपनी इंडियन गर्लफ्रेंड के चक्कर में इंडिया आ गया और हमने एक बार किस भी की थी। तभी वहाँ कार्तिक इनाया सब लोग पहुंच चुके थे और इनाया ये सुनकर वहाँ से चली जाती है। यहीं पर एपिसोड थ्री खत्म होता है। एपिसोड फोर की शुरुआत में इनाया और कार्तिक को ऋषि के यहाँ से आए हुए काफी दिन बीत चुके थे और मीरा कार्तिक से पूछती है कि अगर अभी भी कुछ ठीक ना हुआ हो तो मैं इनाया से बात करूँ क्या, जिस पर कार्तिक कहता है कि हमने बात कर ली है, अब सब ठीक है। इधर इनाया आज ऋषि के यहाँ गाना लिखने आई थी पर उसका मन नहीं लग रहा था, इसलिए वो चुपचाप सो जाती है। फिर हमें उस रात का सीन दिखाते हैं जिसमें कार्तिक इनाया से माफी मांगता है कि मुझे सच बता देना चाहिए था, लेकिन इनाया उसे खूब सुनाती है कि तुम मुझे कुछ बताते ही कहाँ हो, जाओ निधि के पास जाओ। जिस पर कार्तिक उससे कहता है कि निधि ने उस रात ज्यादा पी ली थी इसलिए उसने मुझे किस किया, लेकिन मैंने उसे धक्का दे दिया था। पर यह सब बताने के बावजूद उस रात इनकी काफी ज्यादा लड़ाई हो जाती है और कार्तिक चुपचाप सुनता रहता है। अब प्रेजेंट में कार्तिक अपने काम पर था, तब निधि उससे बात करने लगती है कि मुझे उस रात ये सब नहीं बताना चाहिए था, सॉरी। पर कार्तिक कहता है कि इसमें तेरी गलती नहीं है, मुझे इनाया से ही ये सब छुपाना नहीं चाहिए था। निधि कहती है कि अब मैं तेरे साथ काम नहीं कर पाऊंगी, लेकिन कार्तिक उसे रोक लेता है कि हम दोनों साथ में मिलकर ये कंपनी ग्रो करेंगे और फिर दोनों अपने काम में लग जाते हैं। अब यहाँ इनाया जब उठती है तब उस पर कार्तिक का मैसेज आता है कि आज रात हमें बात करनी चाहिए। तभी ऋषि इनाया से कहता है कि तू हमारे साथ इस क्लब में चल, तुझे अच्छा लगेगा, थोड़ा माहौल भी चेंज हो जाएगा, जिस पर इनाया भी मान जाती है। इधर हम निधि और कार्तिक को देखते हैं जो अपने पहले प्रोजेक्ट की प्रेजेंटेशन देते हैं, पर पता चलता है कि इनका पहला प्रोजेक्ट तो पार्किंग लॉट है, जो सुनकर कार्तिक निराश हो जाता है कि मैंने तो कोई बड़ी बिल्डिंग सोची थी। खैर इसके बावजूद कार्तिक अपनी प्रेजेंटेशन देता है कि हमें कैसा भी काम दो, हमें अभी नाम बनाना है और यहाँ इन्हें ये प्रोजेक्ट मिल जाता है। इधर इनाया क्लब में आकर कुछ लिरिक्स लिखती है और वो ऋषि को काफी पसंद भी आते हैं। फिर ऋषि उसे परफॉर्म कर कर भी दिखाता है, जिसकी वीडियो इनाया बनाकर सोशल मीडिया पर डालती है। वहीं कार्तिक इनाया से मिलने ऋषि के फ्लैट पर आता है, पर वहाँ तो ताला लगा था। फिर जब कार्तिक साहिल के साथ इनाया की वो वीडियो देखता है तो वो कहता है कि आज मैं इनाया से मिलकर सब सही कर लूंगा, इसलिए वो उससे मिलने जाने लगता है। इधर इनाया और ऋषि बातें करने लगते हैं, जहाँ दोनों काफी ड्रिंक भी करते हैं। फिर ये एक नए गाने को साथ में गाने लगते हैं और वहीं साहिल और कार्तिक भी उस क्लब में आ गए थे। तभी यहाँ ऋषि इनाया को किस कर लेता है और इनाया कुछ रिएक्ट नहीं करती, जो कि साहिल ने देख लिया था। फिर वो कार्तिक को तुरंत वहाँ से ले जाने लगता है। हालांकि इनाया ने भी साहिल को देख लिया था और वह भी उनके साथ जाने लगती है। यहीं पर एपिसोड फोर खत्म होता है। एपिसोड फाइव की शुरुआत में ये तीनों जा रहे होते हैं, पर अभी भी साहिल ने कार्तिक को इनाया की किस वाली बात नहीं बताई थी। तब कुछ दिन ऐसे ही बीतते हैं और अब साहिल और मीरा की सगाई की प्रिपरेशन चालू हो जाती है। वहीं हम इनाया को देखते हैं जो कार्तिक से आंख नहीं मिला पा रही थी, क्योंकि उसके मन में तो उस रात का गिल्ट था। खैर अब मौका मिलते ही साहिल इनाया से कहता है कि तू कार्तिक को सब बता दे, वरना मैं बता दूंगा क्योंकि वो मेरा भाई है। जिस पर इनाया टेंशन में आ जाती है कि मैं उसे ये सब कैसे बताऊंगी। अब इसके बाद इनाया और वरुण अपने अपने रिलेशन के बारे में बात करने लगते हैं और उन्हें समझ आता है कि दोनों ने ही अपने पार्टनर के साथ कहीं ना कहीं गलती की है। खैर अब रात में कार्तिक साहिल से मिलता है, जहां वो साहिल को रिंग दिखाता है कि मैं भी अब इनाया को शादी के लिए प्रपोज करूंगा, जिस पर साहिल उसे मना करने लगता है कि इतनी जल्दी मत कर, पहले इनाया को ठीक से जान तो ले, मैं और मीरा पिछले सात साल से साथ हैं।
और तुझे तो अभी एक साल भी नहीं हुआ, जिस पर कार्तिक भी साहिल की बात मान लेता है। हालांकि साहिल ने कार्तिक को इनाया के किस वाली बात नहीं बताई। अब इसके बाद ये लोग साहिल के सगाई के लिए निकल जाते हैं और अगले दिन दोनों की सगाई का दिन आता है। वहीं कार्तिक को खुश देखकर इनाया को डर लगने लगता है कि अब मैं इसे सच कैसे बताऊं, और वो ऊपर आकर रोने लगती है। तब साहिल इनाया को आकर संभालता है और चुप कराकर नीचे लाता है कि जब तुझे सही लगे तब बताइयो, कोई जल्दी नहीं है। इसके बाद साहिल नीचे आकर ड्रिंक भी करता है और वहीं मीरा को एकदम से कुछ होता है और वो कहीं चली जाती है। अब जब सगाई का समय आता है तो सब लोग मीरा को ढूंढते हैं, जो कि कार्तिक को एक जगह रोते हुए मिल जाती है। यहाँ वो कार्तिक से बताती है कि अब मुझे डर लग रहा है कि मैं साहिल से शादी करके सही तो कर रही हूँ या नहीं, जिस पर कार्तिक उसे समझाता है कि असली प्यार क्या है और मीरा मान जाती है, जो कि साहिल वहाँ खड़ा सुन रहा था। खैर जब सब लोग इकट्ठा होते हैं तो वहाँ ऋषि आता है, जिसे मीरा ने इनवाइट किया था क्योंकि उसे तो कुछ पता ही नहीं था। अब ये लोग सगाई से पहले साथ में डांस करते हैं। फिर इनाया गिल्ट के मारे कार्तिक से ऋषि वाली बात बता देती है, जो सुनकर कार्तिक को बहुत गुस्सा आता है और वो जाकर ऋषि को बहुत बुरी तरह मारता है, जिसमें साहिल भी उसके साथ देता है। ये देखकर इनाया के तो होश उड़ जाते हैं। यहीं पर एपिसोड फाइव खत्म होता है। एपिसोड सिक्स की शुरुआत में कार्तिक अपने रूम में आता है और उसके साथ साहिल भी था, जो उसे शांत होने के लिए कह रहा था, पर बातों ही बातों में साहिल के मुंह से निकल जाता है कि मुझे सच पता था, इसलिए कार्तिक उसे भी रूम से भगा देता है। फिर कार्तिक बहुत रोता है और जब उसे इनाया मनाने आती है तो वो उसे भी सुना देता है। तब इनाया रात भर कार्तिक के रूम के बाहर ही बैठी रहती है। फिर जब सुबह होती है तो कार्तिक आकर इनाया से बात करता है। तभी वहाँ मीरा और साहिल की फैमिली वाले आ जाते हैं और साहिल और मीरा अनाउंस करते हैं कि अब हमारी सगाई तो बर्बाद हो गई, इसलिए हम परसों सीधा शादी करेंगे, जिसकी तैयारी का जिम्मा वो लोग कार्तिक और इनाया को देते हैं। अब शादी की तैयारियां शुरू हो जाती हैं और सब लोग खूब एंजॉय करते हैं, जिस दौरान इनाया और कार्तिक भी साथ में आ जाते हैं। इसके बाद रात को दोनों की शादी होती है और सब हंसी खुशी अपने अपने घर चले जाते हैं। फिर कार्तिक इनाया के साथ ऊपर आता है और आज वो इनाया को उसकी लाई हुई अंगूठी देता है। वो कहता है कि मुझे इतना तो समझ आ गया है कि फिलहाल के लिए हम दोनों साथ में नहीं रह सकते, इसलिए हमें दूर हो जाना चाहिए और अपने करियर पर ध्यान देना चाहिए। तब इनाया ये सुनकर खूब रोती है और कार्तिक यहाँ ब्रेकअप करके चला जाता है। यहीं पर सीजन टू खत्म होता है। दोस्तों अब इसके बाद आपको कौन सी मूवी या वेब सीरीज का explanation चाहिए आप हमें कमेंट में बताइएगा। और अगर आपको हाल ही में आई एक कमाल की मूवी देखनी है तो आप ये वीडियो देख लीजिए।